नमस्कार, स्वागत आपका News24 पर। मैं आपके साथ पूजा राठौर शर्मा और इस वक्त की बड़ी खबर, जी हां, Gyanvapi में ASI का सर्वे जारी रहेगा। इलाहाबाद High Court ने सर्वे को मंजूरी दे दी है। इस वक्त की ये बड़ी खबर। अब सर्वे रोकने के लिए मुस्लिम पक्ष ने जिस तरह से याचिका दायर की थी, आज allahabad high court ने उस याचिका को खारिज करते हुए सर्वे को मंजूरी दे दी है, यानी अब ASI आगे सर्वे कर सकेगा। ASI की तरफ से कहा गया कि सर्वे से ढांचे को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। हिंदू पक्ष के वकील विष्णु जैन ने कहा Gyanvapi में सर्वे तुरंत शुरू होगा। तो आपको बता दें ये बड़ी खबर, हालांकि मुस्लिम पक्ष को एक बड़ा झटका आज लगा है।
मेरे साथ इस वक्त विष्णु शंकर जैन जी मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। सर, आज क्या हुआ हाई कोर्ट में सुनवाई के दौरान?
देखिए, आज हाई कोर्ट की सुनवाई के दौरान आज सुनवाई नहीं हुई थी, कोर्ट का जजमेंट डिलीवरी थी और कोर्ट ने जो अंजुमन इंतजामिया की 227 पिटीशन थी उसको रिजेक्ट कर दिया और हमारे हर एक आर्ग्यूमेंट को इन टोटो मान लिया है। ASI ने जो एफिडेविट दिया था, ASI के एफिडेविट को कोर्ट ने माना है और कहा है इस कंप्लायंस में सर्वे चालू किया जाए।
ASI को क्या कहा?
ASI को यही कहा है कि आपने जो एफिडेविट दिया उसके कंप्लायंस में सर्वे करिए।
मुस्लिम पक्ष की तरफ से कोई बात आज भी रखी गई क्या?
नहीं, कोई बात आज कोई बात नहीं रखी गई। आज कोई सुनवाई नहीं थी, जजमेंट डिलीवरी के लिए लगा हुआ था और उनकी पिटीशन कोर्ट ने रिजेक्ट कर दी।
हाँ, कब से शुरू होगा ये सर्वे का काम?
तत्काल प्रभाव से चालू हो सकता है, तत्काल चालू हो सकता है।
यानी आज भी शुरू हो सकता है? कितनी बड़ी जीत मान रहे हैं आप लोग अपने लिए इसको?
बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा फैसला है।
हाँ, चलिए, ये विष्णु शंकर जैन है जिनका साफ तौर पर यह कहना है कि आज कोर्ट को जो फैसला Gyanvapi परिसर के सर्वे को लेकर सुनाना था, उसमें फिलहाल कोर्ट ने ASI को सर्वे की अनुमति दे दी है और तत्काल प्रभाव से वहां पर ASI अपने सर्वे का काम भी शुरू कर पाएगा। कैमरा पर्सन सचिन सैनी के साथ अशोक तिवारी, प्रयागराज, News24. हिंदू पक्ष के वकील सौरभ द्विवेदी जी हमारे साथ मौजूद हैं, जो अभी अच्छा फिर से कर लो। हिंदू पक्ष के वकील सौरभ तिवारी हमारे साथ मौजूद हैं, जो सीधे हाई कोर्ट से बाहर आ रहे हैं। सौरभ जी, मुझे बताइए कि आज हाई कोर्ट की तरफ से क्या फैसला सुनाया गया, क्या कहा कोर्ट ने?
कोर्ट ने सीधे तौर पे कहा कि इस केस के नेचर को देखते हुए और ASI के ऑफिसर के एफिडेविट को देखते हुए चूंकि स्ट्रक्चर को कुछ नुकसान नहीं पहुंचना है, तो ऐसे में ASI सर्वे वहाँ होना चाहिए। और ASI सर्वे होगा तो ये दोनों पक्षों के लिए फ़ायदे की बात है, क्योंकि जो ट्रायल होगा तो सही जो है तरीके से चीज़ें एडजुडिकेट होंगी। और कोर्ट ने ये भी कहा है कि डिस्ट्रिक्ट जज का फैसला हम रिस्टोर करते हैं, वो प्रभावी हो जाएगा। अब ASI सर्वे होगा और केस का मेरिट प्रभावित जो ट्रायल का है, ऑनरेबल हाई कोर्ट का कहना है कि मेरिट प्रभावित नहीं होगा। हम इस बात को मैंने उनका कोर्ट का ऑब्जर्वेशन है। तो ये हिंदुओं की बहुत बड़ी जीत है। अब ASI सर्वे होगा तो स्ट्रक्चर तो हमारा मंदिर का है ही है, पूरा मंदिर है ही वो, अब और भी चीज़ें निकल के आएंगी और हमारी ट्रायल में हमारी जीत होगी।
अच्छा, मुझे बताइए कि आज जब फैसला सुनाया जा रहा था तो दूसरे पक्ष की तरफ से लोग मौजूद थे?
हाँ, उनके SFA Naqvi जो सीनियर एडवोकेट है उनके जूनियर वहाँ मौजूद थे और दूसरे पक्ष के लोग सब लोग मौजूद थे। जी।
इस ऑर्डर के बाद फिलहाल हिंदू पक्ष के लोगों में काफी खुशी देखने को मिल रही है। कैमरा पर्सन सचिन सैनी के साथ अशोक तिवारी, प्रयागराज, News24.
और चलिए मेरे सहयोगी अशोक तिवारी सीधा मेरे साथ जुड़ रहे हैं। अशोक, वाकई हिंदू पक्ष के लिए एक ये बहुत बड़ी जीत कही जा सकती है। पहले जिला कोर्ट से और उसके बाद अब हाई कोर्ट से जिस तरह से उन्हें राहत मिली है, कब से अब सर्वे का काम शुरू हो जाएगा अशोक?
देखिए, दरअसल हाईकोर्ट में ये जो फैसला आज सुनाया गया है, ये फैसला दरअसल दोपहर बाद सुनाया जाना था। हिंदू पक्ष के वकीलों की तरफ से अभी जब थोड़ी देर पहले मैंने उनसे बात की तो उनका ये कहना था कि कोर्ट की तरफ से दोनों पक्षों को सुबह 10 बजे कोर्ट के भीतर बुलाया गया था और उसके बाद हाईकोर्ट की तरफ से अपना फैसला सुनाया गया है कि जिला अदालत varanasi की तरफ से ASI सर्वे को लेकर जो आदेश दिया गया था उसको पूरी तरह से allahabad high court ने बहाल कर दिया है। अब जो सवाल आपने पूछा कि एएसआई अपना सर्वे कब से शुरू कर सकता है, तो जो हिंदू पक्ष के वकील है जो कोर्ट के भीतर मौजूद थे, उनका ये कहना है कि चूंकि कोर्ट ने जिला अदालत के फैसले को पूरी तरह से बहाल कर दिया है, लिहाजा अब किसी भी समय यानी तत्काल प्रभाव से एएसआई के सर्वे के जो फैसला जिला अदालत की तरफ से दिया गया था varanasi में, उसको पूरी तरह से बहाल कर दिया गया है। तो अब किसी भी वक्त जब भी एएसआई चाहे वहां पर अपना सर्वे शुरू कर सकता है। हालांकि वो आज शुरू करेगा या कल से अपने सर्वे की शुरुआत करेगा, ये अभी वहां के जो प्रशासन है वहां और यहाँ का जो कोर्ट का ऑर्डर है, जब वो varanasi जो प्रशासन है वहां पहुंचेगा और उसके बाद ये तय किया जाएगा कि एएसआई अपना सर्वे कब से शुरू कर पाता है। लेकिन इतना जरूर है कि आज हाईकोर्ट ने जो फैसला ASI सर्वे को लेकर सुनाया है कि यानी कि gyanvapi masjid के जिस सर्वे की आपत्ति को लेकर मुस्लिम पक्ष ने पहले सुप्रीम कोर्ट में अपनी बात रखी थी और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कहा गया था कि आप allahabad high court जाइए, वहां पर अपनी बात रखिए जाकर के। और उसके बाद मुस्लिम पक्ष की तरफ से ASI सर्वे को चुनौती देने वाली याचिका allahabad high court पर दायर भी की गई थी और 27 तारीख को दोनों पक्षों की बहस सुनने के बाद, यानी दोनों पक्षों की जिरह सुनने के बाद, दलीलें सुनने के बाद जो ऑर्डर है वो रिजर्व किया गया था। और आज 3 अगस्त का दिन तय किया गया था जब allahabad high court को ASI सर्वे को लेकर अपना फैसला सुनाना था। तो फिलहाल अभी थोड़ी देर पहले जो allahabad high court है उसने दोनों पक्षों की मौजूदगी में ये फैसला सुनाया है कि varanasi में जो gyanvapi masjid है, जो परिसर है, उसके ASI सर्वे का जो फैसला जिला अदालत varanasi की तरफ से दिया गया था उसको पूरी तरह से बहाल कर दिया गया है और हिंदू पक्षकार इसे फिलहाल अपनी एक बड़ी जीत के तौर पर मान रहे हैं। लेकिन दूसरा पहलू ये भी है कि एक बात की आशंका ये भी जताई जा रही है कि शायद इस फैसले के खिलाफ मुस्लिम पक्षकार, चूंकि उनका वो अधिकार है, वो सुप्रीम कोर्ट में इस ऑर्डर को चुनौती दे सकते हैं। तो ये भी हो सकता है कि आज की डेट में ही मुस्लिम पक्षकारों की तरफ से ASI के सर्वे को लेकर कोई चुनौती वाली याचिका सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की जाए और उसको लेकर भी हिंदू पक्षकारों की तरफ से कहा जा रहा है कि वो लीगली पूरी तरह से तैयार हैं, अगर वहां पर इस ऑर्डर को चुनौती दी जाती है तो वहां पर वो अपना पक्ष सुप्रीम कोर्ट के सामने रखेंगे। लेकिन इतना जरूर है कि हिंदू पक्षकार लगातार इस बात की दलील दे रहे हैं कि इसी तरह का पहला फैसला varanasi की जिला अदालत ने दिया था कि gyanvapi masjid परिसर का जो सर्वे है वो ASI से करवाया जाए। इस बात का ऑर्डर जिला अदालत varanasi की तरफ से पहले दिया गया था। वहां पर वो लोग इस बात को बड़ी उपलब्धि मान रहे थे और उसके बाद जब allahabad high court में उस फैसले को चुनौती देने वाली याचिका दायर की गई, बहस चली, तो उसके बाद आज जो फैसला allahabad high court की तरफ से दिया गया, यानी कि दोनों फैसलों को फिलहाल हिंदू पक्षकार अपने लिए एक बड़ी जीत के तौर पर मानकर चल रहे हैं और अभी भी वो अपनी बात पर कायम है कि जब एएसआई का सर्वे हो जाएगा।
ठीक है, मैं आगे आपसे डिस्कस करूंगी। अशोक, आप बने रहिए हमारे साथ। और